ओम श्यांति स्वायम भगवान ने इस अंसार के खेल को एक सुन्दर नाटक कहा है सचमच ये विशाल ड्रामा कितना सुन्दर है इसकी ब्यूटी को तो जरा देखें कैसे ये सब संसार रचा गया सूरच चांतारे आकास और अने ग्रह इसमें निर्मित हुए कैसे हरात्मा अपना-पना पार्ट इस विश्व के नाटक में वजा रही है जो एक आत्मा का पार्ट न मिले दूसरे से जो एक पल का पार्ट न मिले दूसरे पल से सब कुछ बदलता जा रहा है फिर भी मनुस पास्ट की बहुत चिंता करता है जबकी मालूम होना चाहिए भविस से पूरु निश्चित है होगा वही जो ड्रामा में निश्चित है इसका अर्थ ये कदापी नहीं के हम अपना पुरसार छोड़ दें और ड्रामा में जो होगा उसको केवल देखें ऐसा भी नहीं हमें पुरसार्थ भी स्रेष्ट करना है और निश्चित भावी पर निश्चिंत भी रहना है देखिए कितना सुन्दर ये नाटक है पांच हजार साल में ही रिपीट होता है जो घटना एक बार हो गई उसको पुने आने में पांच हजार वर्स लग जाएंगे कुछ बीत गया है वो पूरा हो गया अब उसकी चिन्ता से उसकी चिंतन से उसको याद करके परिशान होने से कोई फाइदा नहीं क्योंकि उस सीन को ना तो बदला जा सकेगा और न वो सीन जल्दी-जल्दी रिपीट होगा उसको तो कांच हजार वर्स जहीं ये रिपीट ह इसलिए हम पास्ट को बार बार खोल कर न देखा करें जैसे कहवत है गड़े मुर्दे उखाड़ना अर्थात पास्ट का चिंतन करना उन्हें याद दिलाना उन्हें याद करना अगर हम गड़े मुर्दे उखाड़ेंगे तो मुर्दों से क्याएगी हमें बहुत जादा बद पुरानी बातों में यदिवदबू है तो उसे वरतमान की सुन्दर बातों की सुगंद से समाप्त कर दें देखिए कितना सुन्दर नाटक है हर आत्मा यहां अपना अपना भाग्य लेकर आई है हर एक को उनकी योग्यता और सक्तियों के नुसार पार्ट मिल गया है लोग सोचते हैं भगवान ने इसको ये पार्ट क्यों दिया ये क्यों दिया भगवान ने किसी को ऐसे ही नहीं दे दिया जैसे कोई डारेक्टर भी एक्टर्स का सेलेक्शन करता है तो उसकी योग्यताओं के अनुसार ही उसे पार्ट दिया जाता है इस ड्रामा में भी कौन कितना सक्तिशाली है, कौन कितना पवित्र है, कौन कितना सदगुनों से भरपूर है, और किसके पास कितनी आत्म विश्वास और आत्म बल है, कौन देने लेने में परफेक्ट है, किसके पास परखने की शक्ती है, कौन अपने कारियों को चुस्ती के स करता है ये सब मापदन्द है किसे के भी पाठ के निश्चित होने के किसके पास कितनी बुद्धी है बुद्धी की सरेश्टा भी मनुस के पाठ को निश्चित करती है किसके पास धर्म का वल है, किसके पास कवित्व है, किसके पास गायन सकती है, किसके पास लेखन सकती है, ये योगताएं भी मनुस के पाट को निस्चित करती है. तो आईए, हम इस ड्रामा के खेल को साक्सी होकर देखें, और याद किया करें, कितना सुन्दर खेल चल रहा है, कई लोग सोचते हैं, क्या भगवान इस नाटक को बदल नहीं सकता, क्या हमारे पार्ट को बदल नहीं सकता, बदले क्यों, ये तो सब accurate चल रहा है, जो हो रहा है, वो perfect है, वही सत्य है, वही होना चाहिए, बदलने की मार्जिन तो वहां होती है, जहां कुछ गड़वड हो, इसमें कुछ भी गड़वड नहीं है, तो फोन तहा साक्सी हो जाएं, और अपने को ड्रामा का hero actor जानते हुए, समानते हुए, अपने पार्ट को enjoy कर तो आज का हम स्वमान रखेंगे, मैं इस विशाल ड्रामा का hero actor हुँ, मेरे पार्ट को सारा संसार देखता है, एक एच्छन का मेरा पार्ट बहु मुल्य है, बहुत कीमती है, मुझे फालो करने वाले करोडो मनुस्यात्माएं हैं, अपने को ऐसा जिम्मेदार समझते हुए आज इस स्मर्ती में रहेंगे और अभ्यास करेंगे, बाबा की परमधाम से शंती की किर्णे मुझे पर पड़ रही हैं, और सारा दिन इसका आनन्द लेंगे, ओम सारा